हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। ये शाम का टाइम है, बच्चे मेरे आप लोग को हाय हेलो बोल रहे हैं। आ, ये सब शाम के समय पढ़ाई कर रहे हैं बच्चे मेरे। कुछ अपने बच्चों की मैं हेल्प करने जा रही हूँ, क्या क्या पढ़ते हैं ये सब देख लेती हूँ। और कुछ बनाना था मेरे बच्चों को, मतलब साइंस का, तो बोली मम्मी बना दीजिए। बहुत अच्छा तो नहीं आता है, लेकिन कोशिश किया है मैंने इन लोग का हेल्प करने का। तो यहाँ पे बता रहा था मेरा बेटा कार्तिक कि मम्मी मोबाइल वो बंद कर दीजिए, मोबाइल कैमरे में कैसे करेंगी। तो हम बोले अच्छा ठीक है बंद कर देते हैं। तो मैं यहाँ दिखाऊंगी आपको कि मैंने क्या बनाया है, ठीक है। तो ये शाम का समय हो रहा है, बच्चे पढ़ाई वढ़ाई कर रहे हैं। तो यहाँ पे मैं आप लोग को दिखाने जा रही हूँ कि क्या कह रहा है बनाने को, ये बोल रहा है इसको बनाने को, बताइए कैसे बनेगा। मैं कोशिश करके बनाती हूँ। देखिए बना लिया मैंने, लेकिन बहुत अच्छा नहीं बना, सेम टू सेम नहीं बना, पर कोशिश किया है। बहुत अच्छे से ड्राइंग नहीं आती है मुझे, आ, फिर भी काम चलाने के लिए ठीक ठाक हो गया है।
मैं आई हूँ किचन में चाय बनाने का, बच्चों का वर्क कराते कराते चाय बनाने का लग गया। बच्चों को दूध दे देती हूँ, चाय बना लेती हूँ।
तो दोस्तों यहाँ मैंने चाय चढ़ा दिया है, आ, चाय में दूध डाल रही हूँ मैं। अब ये पक जाते हैं तो उसके बाद मैं चाय निकालूंगी। शाम के समय कभी-कभी चाय हो जाता है, मन करता है पीने का, तो मैं बना लेती हूँ। तो मेरा बेटा भी बोला मम्मी आज मैं भी चाय पीऊँगा। तो ये चाय हो गया है मेरा, आइए आप लोग भी पी लीजिए। शाम का चाय बहुत टेस्टी बना था।
O R A
सो फ्रेंड चलिए मैं आपको बताती हूँ चने का कुछ नाश्ता बनाने को। चने का नाश्ता बस चना उबाल के हम लोग बना लेते हैं, सब्ज़ी भी बना लेते हैं, सब कुछ कर लेते हैं। ये देखिए मैं यहाँ लहसुन, अदरक, मिर्चा, एक दो आलू ले लिया है। अब इसको हम कटिंग कर लेते हैं। लहसुन छील लिया है, अदरक को आ, मतलब साफ़ कर लिया है और आलू को भी घिस लिया है मैंने। इसको तीन चार पानी से धो लेंगे, अच्छे से निकाल लेंगे, पानी ज़रा से भी ना रहे आलू में। प्याज ले लिया है, प्याज की भी मैंने कटिंग कर लिया है। चने को ट्रांसफ़र कर दिया है जार में। इसमें डाला है हरा मिर्च, लहसुन और अदरक, सब डाल के इसको हम ग्राइंड कर देंगे। ग्राइंड करके इसको बाउल में मैंने ट्रांसफ़र कर दिया है। अब इसमें हम डालेंगे घिसे हुए आलू और उसके बाद डालेंगे प्याज। जो प्याज मैंने बारीक काटा था वो प्याज डालेंगे। आ, बहुत टेस्टी बनी थी, आप लोग भी एक बार तो ट्राई करिएगा। फिर इसमें डाला है नमक मैंने, फिर डाला है जीरा पाउडर और फिर उसके बाद हींग डाला है, क्योंकि चना है ना, चना थोड़ा बादी होता है बच्चों के लिए। तो हींग मैं दिखा रही थी, ये हींग यूज़ किया है मैंने। अब इन सभी ग्रे पेस्ट को अच्छे से मिला लेंगे, अच्छे से हाथों से मैश करने के बाद। तो ये देखिए मैं tikiya की तरह जैसे आलू का tikiya बनता है ना, वैसे बना बना के बना बना के ऐसे डालूँगी। मोटा मत करिएगा, मेरा स्टार्टिंग का मोटा बन गया था, पतला पतला बनाएंगे तो क्रिस्पी बनेगा, अच्छा बनेगा। और पहला वाला मेरा मोटा हो गया था, लेकिन दूसरा वाला बहुत अच्छा बना था। तो इसको ज़्यादा जैसे कि मोटा हो गया तो इसको पकाना पड़ेगा ना, आलू आलू पड़ा है तो, तो इसको पकाने में थोड़ा एक मेरा लाल हो गया था ज़्यादा, तो आप ऐसा नहीं करिएगा, आप थोड़ा पतला पतला बनाइएगा। फिर दूसरे तीसरे बैच का मैं पतला पतला बनाई थी। ये देखिए नीचे का सिक गया तो हम इसको पलट पलट के ऐसे सेक देंगे। बहुत कम तेल में बहुत टेस्टी नाश्ता बनता है, बहुत हेल्दी बनता है, सबको पसंद आए थे मेरे घर में। ये देखिए वो जो बीच में था ना, वो मेरा थोड़ा लाल ज़्यादा हो गया था, बहुत क्रिस्पी बना था, लेकिन इतना ख़राब नहीं लग रहा था वो वाला, टेस्ट बहुत अच्छा आ रहा था सबकी तरह। ये लीजिए मेरा नाश्ता तैयार हो गया। आइए आप लोग भी खा लीजिए, आप लोग भी एक बार ऐसे बनाइएगा, अपने परिवार वाले को खिलाइएगा, सबको पसंद आएगा ये नाश्ता।
तो फ्रेंड जो मैंने नाश्ता बनाया है आप लोग एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। इसको <laughs> देख के मैं कंफ्यूज हो जाती हूँ कि क्या बोलना है। तो एक बार ज़रूर बना के खाइएगा chane ka ये tikiya, अच्छा लगेगा आप लोग, आप लोगों को। तो उसको मेरे चैनल को लाइक कर दीजिएगा और जो नए होंगे वो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो लाती रहूँगी। तो <laughs> तो आज का वीडियो मेरा यहीं तक का।
हमेशा।
आ, अब मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में।
तब तक के लिए टाटा।
टाटा, Bye bye.